हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel. And this is the twentieth lecture. ये मेरा ट्वेंटियथ लेक्चर है on the subject income tax. And इस टाइम हम लोग पढ़ रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिससे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, that is residence and tax liability. And इस पे ये मेरा तीसरा लेक्चर वीडियो है। दो लेक्चर वीडियो इस चैप्टर पर मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। This is my third lecture video. तो चलिए एक बार डिटेल में मैं आपको बताती हूँ कि पिछले जो दो लेक्चर वीडियोस थे उसमें हमने क्या-क्या डिस्कस किया था। तो जो दो लेक्चर वीडियोस थे उसमें मैं आपको बहुत डिटेल में बता चुकी हूँ कि रेसिडेंस ऑफ एसएससी क्या होता है, रेसिडेंस एंड सिटीजनशिप, ये इनमें क्या डिफरेंस है वो हमने डिटेल में समझा। डिफरेंट टाइप ऑफ रेसिडेंस हम पढ़ चुके हैं। बेसिक कंडीशन हमने दो देखी थी, एडिशनल कंडीशन भी हमने समझी डिटेल में। एंड एसएससी डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, तो उनमें जो कंडीशंस होती है it varies. ठीक, हमने इंडिविजुअल का केस देखा, एचयूएफ का केस देखा, फर्म का केस देखा, एओपी एसोसिएशन ऑफ पर्सन का और कंपनी का केस देखा। तो ये सारे ही केसेस हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं। इस चैप्टर का पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन हम कर चुके हैं। इस लेक्चर में अब हम करेंगे कुछ क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन के बिना तो अधूरा है ना, कॉन्सेप्ट समझ लिया लेकिन क्वेश्चन नहीं लगाए तो फिर नहीं चेक हो पाएगा ना कि समझ में आया कॉन्सेप्ट कि नहीं आया। ठीक, तो इसलिए आज इस लेक्चर वीडियो में हम करने वाले हैं कुछ क्वेश्चन इसी चैप्टर से, राइट। बट क्वेश्चन करने से पहले जरा एक बार जल्दी से हम लोग शॉर्ट में रिवाइज कर लेते हैं। Basic condition and additional condition को रिवाइज कर लेते हैं। क्यों रिवाइज करवा रही हूँ? क्योंकि देखिए अगर आपको बेसिक कंडीशन और एडिशनल कंडीशन पता है तब आप इसके क्वेश्चन आंसर कर लेंगे। ठीक है, क्वेश्चन आंसर नहीं, क्वेश्चन कर लेंगे। ठीक है, बट अगर ये एडिशनल एंड बेसिक कंडीशन नहीं पता है तो इस चैप्टर के क्वेश्चन करने में दिक्कत आएगी। ठीक, तो इसीलिए मैं जल्दी से आपको बस थोड़ा सा ये जो दो कंडीशंस है ना ये जल्दी से आपके साथ एक बार डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा, ये तो बताया था ना रेसिडेंट, मतलब टाइप्स ऑफ रेसिडेंट की बात करें तो रेसिडेंट, नॉन रेसिडेंट, फिर रेसिडेंट दो टाइप के होते हैं, ऑर्डिनरली और नॉन ऑर्डिनरली रेसिडेंट। ठीक, बेसिक कंडीशन, सबसे पहले बेसिक कंडीशन चेक की जाती है। बेसिक कंडीशन में दो कंडीशन है, दोनों में से कोई भी एक फुलफिल हो जाएगा तो वो जो पर्सन है वो क्या हो जाएगा, रेसिडेंट। ठीक, और दोनों कंडीशन नहीं फुलफिल हो रही है, कोई एक भी नहीं हो रही, दोनों भी नहीं हो रही, ठीक है, तो वो क्या बन जाएगा, नॉन रेसिडेंट। अब ये कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन है, ये मैंने पीवाई लिखा है, पीवाई मतलब प्रीवियस ईयर। ठीक, तो जो भी एसएससी है, he has been in India in the previous year for the period of 182 days और मोर। यानी जो एसएससी है वो प्रीवियस ईयर यानी पिछले साल, देखिए बताया था ये हुआ असेसमेंट ईयर और पिछला साल प्रीवियस ईयर। ठीक है, जैसे इस समय चल रहा है 2022, ठीक है 2022 चल रहा है, तो ये असेसमेंट हुआ 2022-23, और पिछले साल की बात करें प्रीवियस ईयर क्या होगा 2021-22। ठीक, तो अगर जो एसएससी है वो प्रीवियस ईयर में 182 डेज या उससे ज्यादा अगर इंडिया में रहा है, ठीक है, तो ये पहली कंडीशन है। और दूसरी कंडीशन क्या है कि प्रीवियस ईयर पिछले साल 60 दिन या उससे ज्यादा एंड पीपीवाई, पीपीवाई मतलब प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर, यानी प्रीवियस ईयर के बाद, ठीक है, प्रीवियस ईयर के बाद के जो चार साल हैं, प्रीवियस ईयर के बाद के जो चार साल हैं, इसमें 365 डेज, ठीक है। तो दूसरी कंडीशन क्या है कि एसएससी प्रीवियस ईयर में साठ दिन रहा हो और प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर, यानी प्रीवियस ईयर के बाद के जो चार साल हैं उसमें अगर वो टोटल 365 डेज रहा हो, ठीक है। तो ये दो कंडीशन है, इन दोनों कंडीशन में स्क्रीन मैंने बहुत ज्यादा गोज दी है, एक बार क्लियर करती हूँ। ये दो कंडीशन है, इनमें से कोई भी एक फुलफिल होती है तो वो जो एसएससी क्या हो जाएगा, रेसिडेंट हो जाएगा, ठीक। फिर रेसिडेंट हो जाएगा, और अगर दोनों ही नहीं फुलफिल होती है, एक भी नहीं फुलफिल होती है, तो वो क्या हो जाएगा, नॉन रेजिडेंट, अगर एक भी नहीं फुलफिल होती है, ठीक। यहाँ तक समझ में आ गया। तो ये हो गई बेसिक कंडीशन। अब एडिशनल कंडीशन क्यों आई है? अब रेसिडेंट ऑर्डिनरली रेसिडेंट है कि नॉन ऑर्डिनरली है, इसके लिए अब चेक करेंगे एडिशनल कंडीशन। एडिशनल कंडीशन में खास बात है, इसमें दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, जबकि बेसिक कंडीशन में कोई एक भी फुलफिल होगी तो एसएससी क्या हो जाएगा, रेसिडेंट हो जाएगा। लेकिन एडिशनल कंडीशन में ये दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, ठीक। पहली कंडीशन क्या है, पीपीवाई। पीपीवाई मतलब प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर, यानी प्रीवियस ईयर के बाद का जो साल है, ठीक है। ये हुआ असेसमेंट ईयर, ये हुआ प्रीवियस ईयर, अब ये क्या हुआ, PPY, preceding to previous year. तो पहली कंडीशन, एडिशनल कंडीशन में पहली कंडीशन क्या है कि जो एसएससी है, he has been resident in India, वो रेसिडेंट रहा हो two out of ten year, ठीक है। जो एसएससी है वो रेसिडेंट रहा हो two out of ten year in preceding to previous year, यानी ये हुआ असेसमेंट ईयर, ये हुआ प्रीवियस ईयर, और इसके बाद के जो दस साल हैं, ठीक है, ये काउंट कर लीजिएगा, इसके बाद के जो दस साल है ना, इसमें से कोई भी दो साल, कोई भी दो साल वो क्या रहा हो, रेसिडेंट रहा हो, ठीक। ये पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है, पीपीवाई यानी प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर, वो सेवन इयर्स में, टोटल सेवन इयर्स में सात सौ तीस या उससे ज्यादा दिन इंडिया में रहा हो, ठीक है। ये हुआ असेसमेंट ईयर, ये हुआ प्रीवियस ईयर, और इसके बाद के सेवन इयर्स यानी यहाँ से लेके यहाँ तक के जो सेवन इयर्स है, इसमें ये टोटल सात सौ तीस दिन या उससे ज्यादा अगर इंडिया में रहा है तो क्या हुआ, एडिशनल कंडीशन भी फुलफिल हो जाएगी, ठीक है। और ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो जाएगी, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि रेसिडेंट क्या है, ऑर्डिनरली रेसिडेंट है। और अगर इनमें से एक भी कंडीशन फुलफिल नहीं हुई तो वो क्या हो जाएगा, नॉन ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक। तो ये सारी चीजें मैंने बता दी थी, एक बार रिवाइज करा दिया। अब हम करेंगे क्वेश्चन, और ये वाला चार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसके लिए आप पिछला लेक्चर वीडियो देख लीजिएगा, यहाँ पे ही मैंने डिटेल में बताया है चार्ट, ठीक। चलिए अब हम करेंगे क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है, Mister X and Indian citizen was born in Dubai. एक मिस्टर एक्स है, वो इंडियन सिटीजन है, he was born in Dubai, Dubai में पैदा हुए। He came to India when he was of twelve year age, जब वो बारह साल के थे तो वो इंडिया आए। And went outside India for the first time when he was twenty five year of age, और जब वो पच्चीस साल के थे तो वो पहली बार इंडिया से बाहर गए, ठीक है। Went outside India for the first time, ठीक है, वो पहली बार इंडिया से बाहर गए, went outside India for the first time when he was 25 year of age, ठीक है। He left for the Dubai in May 2019, वो मई 2019 में he left for Dubai in May 2019 again, ठीक है, and came back to India in March 2022, ठीक है। आ, ये मिस्टर एक्स इंडियन सिटीजन थे, दुबई में इन, ये बॉर्न हुए, ठीक है। 12 साल की एज में ही केम टू इंडिया और उसके बाद वो इंडिया से बाहर पहली बार 25 साल की एज में गए। फिर उसके बाद जरा मैं यहाँ पे लिखती हूँ, he left for Dubai in May 2009। 2009 में वो, अ, दुबई के लिए, अ, गए और वापस आए मार्च 2022 में, ठीक है। 2022 में ये मार्च में इंडिया में आए, ठीक है। What is the residential status for the assessment year 2022-23? आपको बताना है इनका रेसिडेंशियल ईयर किस साल के लिए, 2022-23, 2022-23 असेसमेंट ईयर के लिए इनका residential status बताना है, ठीक है। अब सबसे पहले वीडियो को पॉज कर लीजिए और क्वेश्चन एक बार दोबारा पढ़ लीजिए, ठीक। क्वेश्चन आप एक बार आप खुद भी पढ़िए, ठीक है। तो आपको इनका residential status बताना है, तो इसके लिए क्या है, हम वही करेंगे, सबसे पहले बेसिक कंडीशन चेक करेंगे। बेसिक कंडीशन में दोनों में से कोई एक कंडीशन भी फुलफिल हो गई तो वो क्या हो जाएँगे, रेसिडेंट हो जाएँगे। और रेसिडेंट अगर हो गए तो फिर हम चेक करेंगे एडिशनल कंडीशन और फिर देखेंगे कि अगर दोनों कंडीशन फुलफिल हो गई यानी वो हो जाएँगे ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक। तो हमें केवल यही करना है, तो हमें यानी कंडीशन पता होनी चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे लास्ट लाइन यहाँ पे बहुत काम किया है कि he left for Dubai in May 2019। वो 2019 में, अगर ये मैं टाइमलाइन बनाऊं, ये 2019 सपोज करिए यहाँ पे है, ये मई 2019 में क्या हो गए, चले गए, ठीक है। एंड वापस कब ये आए, ये वापस आए मार्च 2022 में ये वापस आए हैं, ठीक है। तो बताना है residential status 2022-23 में। तो एक बात है, he came back to India in March 2022, March 2022 में वो इंडिया वापस आए हैं। तो एक बात बताइए, बेसिक कंडीशन याद है ना आपको? बेसिक कंडीशन देखिए मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है। बेसिक कंडीशन में पहली कंडीशन क्या है कि वो प्रीवियस ईयर में 182 डेज या उससे ज्यादा इंडिया में रहे हों, ठीक है। तो अगर वो मार्च 2022-23 में इंडिया में, मार्च 2022 में इंडिया में आए हैं और हमारा असेसमेंट ईयर 22-23 है, ठीक है। तो एक बात बताइए, ये जो प्रीवियस ईयर था, प्रीवियस ईयर मतलब फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर के थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, यही है प्रीवियस ईयर, ठीक है। अब बताइए प्रीवियस ईयर में ये इंडिया में कितना समय रहे, प्रीवियस ईयर में ये इंडिया में, अच्छा यहाँ पे डेट नहीं दी है कि ये कितनी तारीख को आए, पर चलिए फर्स्ट मार्च को हम मान लेते हैं कि फर्स्ट मार्च को आए, ठीक है। तो भी तो 30 मार्च कितने दिन का होता है, 31 ना, तो भी तो ये 31 दिन ही रहे, ठीक है। तो यानी ये प्रीवियस ईयर में 182 डेज या उससे ज्यादा रहे हों, तो ऐसा तो है नहीं, ये आए हैं मार्च 2022 में इंडिया में आए हैं, तो यानी पहली कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही, जो कि क्या है कि 182 डेज या उससे ज्यादा इंडिया में रहे हों, ठीक है, पहली कंडीशन नहीं फुलफिल हो रही। दूसरी कंडीशन क्या है, 60 डेज और मोर, 60 दिन या उससे ज्यादा इंडिया में रहे हों, ठीक है। तो क्या 60 दिन रहे हैं? नहीं, पिछले फाइने-, अ, पिछले जो प्रीवियस ईयर है उसमें वो 31, अगर मैं मानूं कि वो 1 मार्च को आ गए तो भी वो 31 दिन ही रहे हैं इंडिया में, ठीक है। और एक और इसके साथ क्या सेकंड कंडीशन थी कि पीपीवाई यानी preceding to previous year, previous year के बाद वो 365, ठीक है, 365 डेज, आ, मतलब प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर में 4 साल में 365 डेज रहे हूँ, ठीक है। तो ये वाली कंडीशन तो फुलफिल हो रही है, ये वाली जो कंडीशन है ना कि preceding to previous year, previous year के बाद के जो 4 साल हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्या हुआ, प्रीवियस ईयर हुआ 2021-22, ठीक है। 2021-22 के जो बाद के जो 4 साल हैं उसमें वो 365 डेज रहे हों, तो ठीक है। वो, अ, कब गए, वो दुबई 2019 में गए ना, बट उससे पहले तो थे ना वो इंडिया में, तो ये वाली कंडीशन तो फुलफिल हो रही है कि 365 डेज 4 साल में रहे हों प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर, तो ये कंडीशन फुलफिल हो रही है, लेकिन ये 60 दिन वाली कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही, यानी ये फुलफिल नहीं हो रहा, और 182 डेज वाली भी कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही। यानी इसका मतलब क्या है कि he is a non resident. ये कौन है, ये है नॉन रेसिडेंट इंडियन, ये नॉन रेसिडेंट इंडियन हो गए, he is a non resident Indian, ठीक है। तो इनका अगर residential status पूछा जाए तो क्या है, ये नॉन रेसिडेंट इंडियन है, ठीक। ये बात समझ में आई, ये क्वेश्चन समझ में आया। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, compute the residential status in the following cases. ये फॉलोइंग केसेस है, इसमें residential status निकालना है। असेसमेंट ईयर क्या है, 2022-23, ठीक। पहला क्वेश्चन क्या है, एक जापानीज इंडिविजुअल है, having remained in India for 14 years, ठीक है, वो इंडिया में रहा 14 साल, and left for Japan in May 2019, मई 2019 में वो जापान चला गया, and came back to India on first March 2022। वो यहाँ पे मैं टाइमलाइन बना देती हूँ, और फिर फर्स्ट मार्च 2022 को वो वापस इंडिया आया, ठीक है, ठीक है। तो इस समय चल रहा है, तो आपको residential status बताना है। तो ये हो गया असेसमेंट ईयर, ये हो गया प्रीवियस ईयर। असेसमेंट ईयर क्या है, 2022-23, प्रीवियस ईयर क्या हो गया 2021-22, और उससे पिछला साल 2020-21, और उससे पिछला साल 2019-20, ठीक, यहाँ तक है। Having remained in India for 14 year, left for Japan in May 2019, यानी इसी साल यहाँ पे कहीं मई 2019 में ही लेफ्ट फॉर इंडिया, वो इंडिया से बाहर चले गए। एंड वापस कब आए, मार्च 2022 में, ठीक है, मार्च 2022 कुछ यहाँ पे फॉल होगा, ठीक है, मार्च 2022 में ही बैक टू इंडिया।
मार्च, यहाँ पे भी देखिए पूरा डेट नहीं बताया पर कोई बात नहीं, इससे निकल जाएगा। मार्च 2022 में ही रिटर्न टू इंडिया, वो इंडिया वापस आए, इस समय गए एंड इस समय वापस आए, ठीक है। तो आपको बताना है residential status, ठीक। अब बताइए कैसे किया जाए। सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे, हम चेक करेंगे बेसिक कंडीशन, ठीक। बेसिक कंडीशन में पहला क्या था, बेसिक कंडीशन में पहला है कि प्रीवियस ईयर में 182 डेज या उससे ज्यादा रहा हो। तो ये है हमारा असेसमेंट ईयर, ये है प्रीवियस ईयर। तो प्रीवियस ईयर में क्या वो 182 डेज या उससे ज्यादा रहा है? तो देखिए प्रीवियस ईयर क्या है, प्रीवियस ईयर में वो मार्च में आया है ना, तो मार्च में आया है इंडिया, तो यानी वो मैक्सिमम कितना दिन रहा होगा, 31 डेज ही तो रहा होगा, तो यानी ये कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही है। दूसरी कंडीशन क्या है, दूसरी कंडीशन है कि प्रीवियस ईयर में 60 days and PPY preceding to previous year में 4 ईयर में कितना रहा हो टोटल 365 डेज या उससे ज्यादा, ठीक है। तो बताइए प्रीवियस ईयर में वो कितना रहा है, प्रीवियस ईयर में 31 डेज रहा है, यानी ये 60 डेज वाली कंडीशन भी फुलफिल नहीं हो रही, ठीक। लेकिन ये जो 4 ईयर वाली, यहाँ पे भी वही केस है, preceding to previous year, previous year के बाद के जो 4 साल हैं, ये हो गया प्रीवियस ईयर, उसके बाद के 4 साल, 1 2 3, ये हो गया 3 और ये हो गया 4। प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल और चौथा साल, इसमें क्या वो 365 डेज टोटल रहा है? हाँ, इससे पहले अगर हम इसमें ऐड करेंगे 365 डेज रहा है, क्योंकि ये मई 2019 में इंडिया से गया है, ठीक है। लेकिन इसकी जो आधी कंडीशन ये 60 डेज वाली, ये तो फुलफिल हो ही नहीं रही है, तो he will be, he will be non resident. वो कौन होगा? वो होगा नॉन रेसिडेंट, ठीक है। तो इस तरीके से निकाला जाएगा, राइट। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, कंप्यूट द residential status, ठीक है, असेसमेंट ईयर 2022-23, और फिर से वही जापानीज इंडिविजुअल है, ठीक है, वो इंडिया में रहा फॉर 15 ईयर, 15 साल इंडिया में रहा, फिर जापान चला गया मार्च 2019 में। मार्च 2000, टाइमलाइन बना लेते हैं, ठीक है, मार्च 2019 में वो जापान चला गया, ठीक है, और he came back to India on thirtieth September 2021, thirtieth September 2021 में वापस आया। तो देखिए ये हो गया असेसमेंट ईयर, ये हो गया प्रीवियस ईयर, ठीक। असेसमेंट ईयर क्या है 2022-23, प्रीवियस ईयर क्या है 2021-22, उसके बाद का साल 2020-21, उसके बाद 2019-20, उसके बाद 2018-19, ठीक है, उसके बाद 2017-18, इतना मैंने बना दिया है। आ, तो जापानीज 15 साल इंडिया में रहा और वो कब गया इंडिया से, मार्च 2019 में। तो 2019 मार्च कहाँ पे पड़ेगा बताइए, वो यहाँ पे पड़ेगा, मार्च 2019, यानी यहाँ पे कहीं वो इंडिया से बाहर चला गया, मार्च 19 में वो बाहर चला गया। और उसके बाद वो वापस कब आया, वो वापस आया 30 मई 2021, ठीक है, सॉरी 30 सितंबर, तो वो फिर यहाँ पे कहीं वापस आया है 30 सितंबर, 30 सितंबर, ठीक है, 2021 में वो वापस आया है। ठीक, यहाँ तक समझ में आया? वो इस यहाँ पे चला गया और यहाँ पे फिर वापस आया है, राइट। चलिए क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या देखते हैं? सबसे पहले हम देखते हैं बेसिक कंडीशन। बेसिक कंडीशन में पहला क्या है, 182 डेज या उससे ज्यादा रहा हो, ठीक है। तो आप जरा ऐड करिए थर्टीएथ सितंबर को अगर वो आया है, ठीक है, सितंबर थर्टीएथ को अगर वो इंडिया में आया है, ठीक है, सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फेब एंड मार्च, ठीक है, कितने महीने हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः, कुछ गड़बड़ हुआ है, एक दो तीन, जनवरी फरवरी मार्च, ठीक है, छः महीने हुए, छः महीने हुए। और अगर मैं इसको नंबर ऑफ डेज कैलकुलेट करूं, ठीक है, अब आप जो है किस महीने में कितने दिन होते हैं, ठीक है, उसके हिसाब से जब आप कैलकुलेट करेंगे, मैंने पहले ही कैलकुलेट कर लिया है, आप इसको कैलकुलेट करेंगे ना, एक मिनट मुझे कुछ डाउट हो रहा है, थर्टीएथ सितंबर है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, ठीक तो है मेरा कैलकुलेशन, ठीक है। जब आप इसको वैसे कैलकुलेट करेंगे ना, हाँ सिक्स मंथ है, ठीक है, जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे ना, आप देखेंगे देयर आर 183 डेज, ठीक है। आप इसको कैलकुलेट करिएगा, इन छह महीने में जितने दिन होते हैं आप इनको कैलकुलेट करेंगे, you will get 183 days. वो 183 डेज इंडिया में था। प्रीवियस ईयर में थर्टीएथ सितंबर को इंडिया में आ गया, तो थर्टीएथ सितंबर भी काउंट होगा और उसके साथ थर्टी फर्स्ट मार्च तक जब आप काउंट करेंगे you will get 183 days, यानी वो इंडिया में 183 डेज रहा, ठीक है। और 182 डेज प्लस का क्राइटेरिया है, तो यानी पहला क्राइटेरिया वो फुलफिल कर रहा है, ठीक है। ये जो जापानीज इंडिविजुअल है वो बेसिक कंडीशन में पहली फुलफिल कर रहा है, ठीक है। वैसे दूसरी कंडीशन क्या है? दूसरी कंडीशन है कि 60 डेज, आ, क्या बोलते हैं, प्रीवियस ईयर में 60 डेज और उसके बाद preceding to previous year 4 year में कितना होना चाहिए, 365 डेज। बट इनमें से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल कर दे ना तो रेसिडेंट हो जाएगा। तो इसमें तो पहली कंडीशन ही फुलफिल कर दी कि ये जो इंडिविजुअल है ये 183 डेज था प्रीवियस ईयर में और 182 का क्राइटेरिया है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, जो ये जो जापानीज इंडिविजुअल है ये क्या हो गया, ये हो गया रेसिडेंट, ठीक। अब रेसिडेंट दो टाइप के होते हैं, एक होता है ऑर्डिनरली रेसिडेंट और एक होता है नॉन ऑर्डिनरली रेसिडेंट। तो उसके लिए हमें चेक करनी होगी एडिशनल कंडीशन, ठीक। और उसके लिए मैं थोड़ा सा स्क्रीन को क्लियर करूंगी, ठीक है। उसके लिए हम चेक करेंगे एडिशनल कंडीशन। एडिशनल कंडीशन देखिए क्या क्या है। एडिशनल कंडीशन है कि पिछले 10 साल में से 2 साल वो क्या रहा हो, प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर। एक बार पेन ले लेती हूँ। Preceding to previous year, PPY, preceding to previous year 10 साल में वो 2 साल रेसिडेंट रहा हो, ठीक।
तो एक बार देखिए यहाँ पे मैं और ईयर डिफाइन कर देती हूँ, सोलह सत्रह ये हुआ। तो देखिए ये हो गया असेसमेंट ईयर, ये हो गया प्रीवियस ईयर, ठीक है। अब इसके बाद के दस साल, यहाँ से लेके यहाँ तक के दस साल, इस समय ये इंडिया से गया, ठीक है, और इस समय वापस आया, उसके बाद के दस साल में वो दो साल क्या क्या रहा हो, रेसिडेंट रहा हो, ठीक है, वो क्या रहा हो, रेसिडेंट रहा हो। तो फिर देखिए वो तो 2018-19 के बीच में गया है ना इंडिया से बाहर, उससे पहले तो ये रेसिडेंट था ही, रह ही रहा था, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए दो फाइनेंशियल ईयर मिल गए जिसमें वो रेसिडेंट था, यानी पहली कंडीशन फुलफिल हो गई। और फिर उसके बाद दूसरी कंडीशन क्या है कि प्रीसीडिंग टू प्रीवियस ईयर सात साल में वो 730 दिन रहा हो, ठीक है। तो बस वो इन इन ये जो दो फाइनेंशियल ईयर दिख रहे हैं इनमें ही तो इंडिया में नहीं था, उससे पहले के तो ईयर्स में था। ये है दो हज़ार सत्रह अठारह में पूरा रहा है, दो हज़ार सोलह सत्रह में पूरा रहा है, और उससे पहले दो हज़ार पंद्रह सोलह में पूरा रहा है, ठीक है। तो उससे पहले तो था। तो यहाँ से अगर मैं काउंट करूँ, ये हो गया असेसमेंट ईयर, ये हो गया प्रीवियस ईयर, और उसके बाद के फाइनेंशियल ईयर, यानी पहला साल, दूसरा साल, बहुत रेड कलर से काफ़ी कुछ गोज दिया है जो क्लियर अब दिख नहीं रहा है, तो अब मैं पेन चेंज कर लेती हूँ। पहला साल, दूसरा साल, ये हो गया तीसरा साल, ये हो गया चौथा साल, ये हो गया पांचवा, ये दिस इज छठा, दिस इज सेवेंथ, ठीक है। तो ये सेवन ईयर में 730 दिन भी तो रहा है। ये इस समय गया है ना इंडिया से, उससे पहले तो था ही, उससे पहले कि इसमें देखिए अगर मैं सेवेंथ ईयर की बात करूं 365 डेज, ये 365 डेज, ये 365 डेज रहा ही है, यानी दूसरी कंडीशन भी फुलफिल हो गई। तो इसका मतलब क्या है, ये जो जापानीज इंडिविजुअल है ये क्या है, ये है ऑर्डिनरली रेसिडेंट। ये क्या हुआ, ये हुआ ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक। ये बात समझ में आएगी क्योंकि ये एडिशनल कंडीशन जो है वो भी दोनों फुलफिल कर रहा है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको और कुछ क्वेश्चन अभी हम लोग और डिस्कस करेंगे, बट वो बताने से पहले मैं थोड़ा सा अपने चैनल के बारे में, मेरा जो पहला चैनल है accounting masterclass, उसके बारे में भी बताना चाहूंगी थोड़ा सा। ये वो लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट है जो मैं आज की तारीख तक अपने पहले चैनल accountingmasterclass पे अपलोड कर चुकी हूँ। अभी चल रहा है नवंबर 2022, नवंबर 2022 तक ये सारे सब्जेक्ट अपने पहले चैनल पे कवर कर चुकी हैं accountingmasterclass पे। और अगर ये वीडियो आप कुछ महीने बाद देख रहे हैं, कुछ साल बाद देख रहे हैं, तो इसमें काफ़ी न्यू सब्जेक्ट ऐड हो चुके होंगे। ये अभी तक है। साढ़े पाँच सौ से भी ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स मैंने उस चैनल पे अपलोड किए हैं and this is my second video, second channel, ये मेरा दूसरा चैनल है। इस पर भी मैं इनकम टैक्स, जीएसटी और भी दूसरे सब्जेक्ट हम कवर करेंगे। तो मेरा बस यही कहना है कि उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, राइट। और अगर मेरे चैनल पे जितने भी अपलोडेड नोट्स हैं, अगर आपको आ, वो नोट्स चाहिए then you can download my application. आप मेरी एप्लीकेशन जो है जो Google Play Store पे अवेलेबल है उसको डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से ले सकते हैं। और लेक्चर यूजफुल लगे, लगे आज के लेक्चर में आपने कुछ सीखा है तो लेक्चर को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल पाएगी, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Compute the residential status of a company. एक कंपनी है उसका रेसिडेंशियल, अभी तक हम इंडिविजुअल की बात कर रहे थे, अब हम जरा कंपनी के residential status की बात करते हैं। तो ABC is an Indian company. ABC एक कंपनी है जो इंडियन कंपनी है, कैरी ऑन कर रही है बिजनेस इंडिया में as well as Dubai, Dubai में भी इसका बिजनेस है। अब इसमें इसकी इनकम जो है which is accruing और arising in Dubai in the previous year is far exceeding its income accruing और अराइजिंग इन इंडिया। तो आपको इसका residential status पता करना है। यहाँ पे जो असेसमेंट ईयर है that is 2022-23। क्वेश्चन समझ में आया? एबीसी एक कंपनी है, इंडियन कंपनी है, इंडिया में बिजनेस कर रही है, ठीक है, साथ में इंडिया में और दुबई दोनों जगह बिजनेस है। अब प्रीवियस ईयर में जो इसकी इनकम है दुबई से ज्यादा हुई है, ठीक है, income accruing and arising in Dubai वो बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू इंडिया। तो आपको इसका residential status बताना है। तो मैंने बताया था कंपनी के केस में कोई ऑर्डिनरली नॉन ऑर्डिनरली नहीं होता है। कंपनी या तो रेसिडेंट कंपनी होती है या नॉन रेसिडेंट कंपनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो कंपनी एबीसी है this is an resident company, ये एक रेसिडेंट कंपनी है, ये इंडियन कंपनी है, ये रेसिडेंट कंपनी है। याद रखिए इनकम इज इमटेरियल, इनकम का कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, भले ही फॉरेन इनकम ज़्यादा हो इंडियन इनकम से या इंडियन इनकम ज़्यादा हो फॉरेन इनकम से, इससे उसके residential status पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये, ये बस कंफ्यूज करने के लिए ये वाली इंफॉर्मेशन दी गई है, राइट। तो चलिए, तो आपको समझ में आ गया ना ये किस टाइप की कंपनी है, इट्स अ रेसिडेंट कंपनी, ये रेसिडेंट कंपनी है, राइट। तो चलिए this was all about today's video. ये था पूरे आज के लेक्चर का कंटेंट। आई होप आज जो मैंने पढ़ाया है आपको अच्छे समझ में आया होगा। काफ़ी क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। अब आप की जो बुक है उससे और क्वेश्चंस आप लोग ट्राई करिएगा, ठीक है। अब हम अगले लेक्चर में स्टार्ट करेंगे एग्जेम्पशन फ्रॉम टैक्स, राइट। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.